Welcome dear friends, उम्मीद करता हूं आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq लेके आए हैं ऑन Indian space programme. इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत ही कमाल के mcq लाए हैं फ्रॉम Chandrayaan-1 टू Chandrayaan-3। जितने भी जो मून मिशंस हैं उन पे हम आज mcq करेंगे। मून मिशन के साथ साथ जो ISRO है उसके रिलेटेड भी जितने भी इंपॉर्टेंट mcq बनते हैं वो भी इस वीडियो में कवर हो जाएंगे, और साथ में जितने भी इंडिया के स्पेस प्रोग्राम रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मिशन हैं वो भी आपको इस वीडियो में कवर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 आपके स्क्रीन पे है दोस्तों, India's first mission to the moon is. India का पहला मून मिशन उसका क्या नाम था? क्या गगनयान था, आदित्य था, या फिर Chandrayaan-1 था, या फिर मंगलयान था? तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। जो इंडिया का पहला मून मिशन था उसको हम Chandrayaan-1 कहते हैं, याद रखना Chandrayaan-1 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Chandrayaan-1 जो कि पहला मून मिशन है, India's first mission to moon was launched successfully on. ये कब हमने लॉन्च किया? इंडिया का पहला मून मिशन कब लॉन्च हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके पास चार ऑप्शन है, क्या 2008, 2009, 2010 या फिर 2012। इसका करेक्ट आंसर है 2008, यहां पर करेक्ट बन जाता है। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए। जो Chandrayaan-1 था दोस्तों, याद रखना, जो Chandrayaan-1 था इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही मिशन था, एक ही मकसद था, वो था ऑर्बिटर। याद रख लेना, ऑर्बिटर इसका मेन मकसद था ऑर्बिटर चांद के ऑर्बिट में डालना, बस। इसका कोई भी ऐसा मकसद नहीं था कि जो चांद के सतह पे लैंड करना वगैरह, वो इसका कोई भी मकसद नहीं था। इसका सिर्फ और सिर्फ मकसद था वो था चांद के ऑर्बिट में जाना, वहां पर ऑर्बिटर डालना। तो ये जो मिशन है सक्सेसफुल रहा था, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 2 आपके, क्वेश्चन नंबर 3 आपके स्क्रीन पे, which was the launch vehicle of Chandrayaan-1। आपको पता होगा हर मिशन का एक लॉन्च व्हीकल होता है जिसकी मदद से हम जो है रॉकेट को यहाँ से छोड़ते हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है Chandrayaan-1 का कौन सा रॉकेट लॉन्चिंग व्हीकल था या लॉन्च व्हीकल जिसे कहते हैं, लॉन्च व्हीकल ऑफ Chandrayaan-1 आपको बताना है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए पॉट, यहाँ पर करेक्ट बन जाता है, PSLV C11। अब ये PSLV क्या है दोस्तों, याद रख लेना, ये है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। याद रख लेना, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ये इंडिया का पहला इंडिजीनियसली प्रोड्यूस्ड है। इससे पहले आपने पता होगा जैसे कि आर्यभट्टा जो कि इंडिया की पहली सैटेलाइट है आर्यभट्टा, इसी तरीके से बस्कारा, वो सारे की सारी जो सैटेलाइट्स थी वो हमने कहाँ से छोड़ी थी, वो हमने रशिया से छोड़ी थी, क्योंकि हमारे पास उस वक्त जो है लॉन्च व्हीकल नहीं था। तो फिर हमने ये PSLV बनाया है, ये इंडिया का इंडिजीनियसली प्रोड्यूस्ड है, इंपॉर्टेंट है बहुत ही ज़्यादा।
तो चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 आपकी स्क्रीन पे है, India's first mission to the moon was launched from. India का पहला मिशन जो कि चांद मिशन है कहाँ से लॉन्च किया था हमने? तो बहुत ही इजी है इसका तो करेक्ट आंसर है यहाँ पर सी पार्ट बन जाता है, श्रीहरिकोटा जो कि आंध्र प्रदेश में है और हमारा वहाँ पर एक स्पेस सेंटर है। याद रखना इंडिया के पास बहुत सारे स्पेस सेंटर हैं, एक जो मशहूर फेमस स्पेस सेंटर है वो है सतीश धवन स्पेस सेंटर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है सतीश धवन स्पेस सेंटर जो कि श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। वहाँ से हम मून मिशन ऑलमोस्ट जो कि जो भी बड़े-बड़े मिशन होते हैं वो वहीं से लॉन्च किए जाते रहे हैं। Chandrayaan-1, Chandrayaan-2 और Chandrayaan-3 भी वहीं से लॉन्च किए गए थे। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 5 आपकी स्क्रीन पे, what was the cost of Chandrayaan-1? Chandrayaan-1 का कॉस्ट कितना था? तो इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है आप गेस कीजिए, आपके पास 3 सेकंड देता हूं मैं। तो इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है सी पार्ट, 386 करोड़, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In which year Chandrayaan-2, याद रखने अब हम Chandrayaan-2 की बात करते हैं। In which year Chandrayaan-2 was launched? Chandrayaan-2 कब लॉन्च किया गया था? इसका करेक्ट आंसर है सी पार्ट यहाँ पर करेक्ट बन जाता है 2019 में। तो दोस्तों हम चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 7 की तरह, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर 7 है आपकी स्क्रीन पे, इंपॉर्टेंट है बहुत ही ज़्यादा। Chandrayaan-2 is launched by, अब Chandrayaan-2 किस लॉन्च व्हीकल से हमने लॉन्च किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है G S L V mark 3, D part यहाँ पर करेक्ट बन जाता है। अब जी एस एल वी क्या होता है? Geo synchronous satellite launch vehicle 3, याद रख लेना। अब उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरह, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 8 है, who is known as the father of Indian space programme? Indian space programme का फादर किसको कहते हैं? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है बी पार्ट, याद रख लेना, विक्रम अंबाली साराभाई या विक्रम साराभाई जिसे शॉर्ट में कहते हैं विक्रम साराभाई, आप याद रख सकते हैं। उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरह, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 9 आपके स्क्रीन पे है, when was Chandrayaan-3 launched? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Chandrayaan-3 को कब लॉन्च किया गया? तो हाल ही में किया गया, इंपॉर्टेंट है, इसका करेक्ट आंसर बी पार्ट है, आपको याद होगा 14 जुलाई 2023 को Chandrayaan-3 को हमने लॉन्च किया। दोस्तों अब हम क्वेश्चन नंबर 10 करते हैं, इंपॉर्टेंट है, the Chandrayaan-3 mission rover is known as. अब दोस्तों इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक कंफ्यूजन क्लियर करूंगा। टोटल जो अब तक चांद मिशन है वो है, यानी कि जो ल्यूनर मिशन है वो है Chandrayaan-1, Chandrayaan-2 एंड Chandrayaan-3। अब याद रख लेना जो Chandrayaan-1 था उसके पास सिर्फ एक ही मिशन था, वो था ऑर्बिटर, यानी ऑर्बिटर को चांद के सरफेस यानी कि चांद के ऑर्बिट में ऑर्बिटर डालना बस। उसके बाद Chandrayaan-2 है जो कि 2019 में हमने डाला, उसके पास 3 मिशन थे, एक तो ऑर्बिटर भी था, दूसरा था लैंडर भी और तीसरा था रोवर भी।
रोवर, लैंडर, ऑर्बिटर और रोवर, जिसकी वजह से उसको जो है Chandrayaan-2 क्रैश लैंडिंग भी हो गई थी उसकी। उसके बाद जो थर्ड मिशन है हमारे पास वो है Chandrayaan-3, जो कि मून मिशन है। इस, इस मिशन के पास जो सब मिशन होते हैं इसके पास सिर्फ और सिर्फ दो ही है, एक तो है लैंडर और रोवर को सॉफ्ट लैंडिंग करवाना चांद की साउथ पोल पे, इंपॉर्टेंट है। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन है आपके लिए कि Chandrayaan-2 थ्री जो है इसका जो मिशन रोवर है, जो रोवर होता है उसको क्या कहते थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सेम नाम जो है चंद, Chandrayaan-2 के भी थे। अब आपको अगर याद होगा जो chandrayaan रोवर है उसको क्या कहते थे, इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है सी पॉट, यहाँ पर करेक्ट बन जाता है, उसको प्रज्ञान कहते हैं। याद रख लेना, Chandrayaan-3 का जो रोवर है उसको प्रज्ञान कहते हैं और जो लैंडर है उसको विक्रम कहते हैं, लैंडर को विक्रम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 आपके स्क्रीन पे ही इंपॉर्टेंट है, which launcher is used for Chandrayaan-3। Chandrayaan-3 का लॉन्चर कौन सा है, यानी कि लॉन्च व्हीकल आपको बताना है Chandrayaan-3 का। इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर सी पार्ट करेक्ट बन जाता है। दोस्तों अब यहाँ पर थोड़ी सी आपको मैं यहाँ पर करेक्ट करूंगा, एक्चुअल में इसका जो लॉन्चर था वो था L V M three, launch vehicle mark three, जिसको जो है प्रीवियसली इसी को, ये जो लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री है इसी को प्रीवियसली जियो जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि जी एस एल वी इसी को कहते थे, याद रख लेना। उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरह, इंपॉर्टेंट है। The lander and the rover of Chandrayaan-3 will have a mission life of. अब इसको कितना मिशन है यानी कि आपको बताना है जो, जो कि Chandrayaan-3 जब लैंड करेगा मून की सतह पे तो फिर वो कितने देर तक वहां पर रहने वाला है। तो इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है अबाउट 14 डेज, यानी कि 1 ल्यूनर डे, ए पार्ट करेक्ट बन जाता है। उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरह, इंपॉर्टेंट है। The landing site for Chandrayaan-3 is. अब जो Chandrayaan-3 लैंड करने वाला है मून की किस साइड पे लैंड करेगा, तो इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर है वो है नियर ल्यूनर साउथ पोल, जो चांद का साउथ पोल है वहां पर वो लैंड करने वाला है। तो उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरह, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 14 आपकी स्क्रीन पे है, which of the following is missing in Chandrayaan-3। अब दोस्तों मैंने ऊपर भी बोल दिया आपको कि Chandrayaan-3 के पास सिर्फ और सिर्फ दो ही मिशन थे, एक तो रोवर था और लैंडर था। इन दो को जो है चांद के सरफेस पे लैंड कराना था। अब यहाँ पर मिसिंग कौन सा था, ऑर्बिटर यहाँ पर नहीं था जो कि Chandrayaan-2 में था, यहाँ पर अब हमने वो कैंसिल कर दिया था, तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर बन जाता है ऑर्बिटर यहाँ पर नहीं था, याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 15 है, who is the director of Chandrayaan-3 mission. अब यहाँ पर डायरेक्टर कौन सा था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सी पॉट वीरू करिडाल यहाँ पर करेक्ट बन जाता है। अब Chandrayaan-3 जो दोस्त, Chandrayaan-3 जो अब दोस्तों जो Chandrayaan-3 मिशन है, बहुत सारे लोगों ने इसमें कंट्रीब्यूट किया है। जैसे ISRO का जो चीफ था, चीफ सेक्रेटरी एस सोमनाथ, उसने भी बहुत ही कंट्रीब्यूट किया है। जो इसका मिशन डायरेक्टर था, याद रख लेना, जो Chandrayaan-3 का मिशन डायरेक्टर था उसको मोहन कुमार भी कहते हैं। तो बहुत सारे जो हैं लोगों ने इसमें बहुत सारा कंट्रीब्यूट किया। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 16 आपके स्क्रीन पे है, which is the first human space flight program of ISRO। आपको बताना है कि first space flight program of ISRO। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा ये जो प्रोग्राम है इसमें मेन जो मकसद है वो है 5, 6 से 7 लोगों को 400 मीटर ऊपर यानी कि स्पेस में भेजना है उनको। तो इसका जो इसको जो कहते हैं वो है डी पार्ट यहाँ पर करेक्ट बन जाता है, गगनयान मिशन। उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 17 है, बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQ है, which is the first Indian observatory class mission to study the solar corona using a solar coronagraphy। अब दोस्तों ये शॉर्ट में याद रखना, इंडिया का सोलर मिशन है, यानी कि सूरज से कुछ इंफॉर्मेशन निकालनी है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Aditi L one, D B part यहाँ पर करेक्ट बन जाता है। और ये कब हो जाएगा, कब हमें ये लॉन्च करना है, ये है 26 अगस्त 2023, यानी कि कुछ टाइम बाद हमको ये भेजना है, ये मिशन भी कंप्लीट करना है। और ये सेम जो है सतीश धवन स्पेस सेंटर से ही ये भी लॉन्च करना है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 18 की तरह चलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Shukrayaan is a planned orbiter to Venus will be launched in. दोस्तों ये इंडिया का वेनस मिशन है, यानी कि वेनस के ऑर्बिट में हमें एक ऑर्बिटर डालना है। तो ये कब हमें करना है आपको बताना है एग्जैक्टली। इसका जो डेट है वो है दिसंबर 2024, यानी कि नेक्स्ट ईयर दिसंबर 2024 में ये भी होने वाला है। उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। When was the Indian Space Research Organisation ISRO setup? ISRO कब बना था, जिसको इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं, कब बना था? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 1969। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बी पार्ट राइट याद रखना। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करूंगा। जो Indian space programme है दोस्तों, इंडिया का स्पेस जर्नी जिसे कहते हैं, कब से स्टार्ट हो गया था? ये हो गया था 1962 से स्टार्ट। ओके, जब पहली बार Indian National Committee for Space Research यानी कि इनकॉस्पर जिसे कहते थे वो वजूद में आ गया था। फिर आगे चलकर कुछ डेवलपमेंट हो गई थी, फिर जाके 1969 में ISRO बन गया था। फिर बहुत सारी चेंजेस आ गई थी, फिर space commission was setup, space commission भी बन गया था 1972 में। तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट MCQ की तरह। क्वेश्चन नंबर 20 आपकी स्क्रीन पे है। Where is the headquarter of ISRO? ISRO का हेडक्वार्टर किस स्टेट में है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर याद रखना बेंगलुरु में।
उसके बाद है question number 21, Chandrayaan-3 includes, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Chandrayaan-3 में क्या क्या इंक्लूड है? तो क्या लैंडर ओनली है, क्या लैंडर एंड रोवर है, क्या लैंडर रोवर एंड ऑर्बिटर है, क्या ऑर्बिटर ओनली? तो इंपॉर्टेंट है इसमें, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लैंडर एंड रोवर था, जो कि हमें जो है सॉफ्टली मून की सतह पे लैंड कराने हैं। तो ये जो मिशन था, ये सी पार्ट जो है ये Chandrayaan-2 का था, ये जो है ऑर्बिटर वाला ये Chandrayaan-1 का था। तो याद रखना ये यहाँ पर जो करेक्ट आंसर बन जाता है वो है बी पार्ट। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरह, इंपॉर्टेंट है। Which is the first space centre of India, पहला स्पेस सेंटर आपको बताना है कौन सा है इंडिया का। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए पार्ट, यहाँ पर करेक्ट बन जाता है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर। अब ये आज इसे विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहते हैं, लेकिन इससे पहले जब ये बना था इसको कहते थे Thumba equatorial rocking rocket launching space centre, okay, जो कि केरला में मौजूद है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कब बना था ये? 1963, 1962, 1963 के आसपास ये बना था, इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये थे कुछ important MCQs on Indian space related. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching dear friends.